नवस्कार स्वागत है आपका शुरुबात करते हैं बड़ी खबर के साथ जो देहरादून से है जहां पर धामी केबिनेट के अहम बैठक चल रही है केबिनेट बैठक में सम्विदा आउट्सोर्स महिला कर्मियों को तोफा मिल सकता है सम्विदा कर्मियों के लिए सरकार छे महिने के मात्रित आउटकाश की सुविधा दे सकती है इसके साथ ही राज आंदोलनकारियों को दस फीजदी आरक्षोन देने का प्रस्ताव भी आ सकता है वहीं सप्लिमेंटरी बजट, सर्विस सेक्टर पॉलिसी, पंप स्टोरिज पॉलिसी पर भी केबिनेट के बैठक में मुहर लगाई जा सकती है बहुत जल्द मौनसून सत्री की शुरुआत होने वाली है और इससे ठीक पहले केबिनेट के बैठक बहुत एहम मानी जा रही है जिसमें अलग-अलग मुद्धों पर चर्चा हो रही है हमारे सेवगी सुनिल प्रवाद इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके है सुनिल आपके पास क्या जानकारी क्या आप डेटेटे बैठक को लेकर देखे हमित कैबिनेट मिटिंग अभी चल रही है सारे 12 बजे से कैबिनेट मिटिंग सुरू हुई थी इस कैबिनेट मिटिंग को लेकर दो चीजे बहुत नहीं है क्यों चेराजर सरकार अपने बिजिन डिपार्टमेंट की जो पॉलसी है उसको रिवीव कर रही है उसको जादा लचीला बना रही है जादा प्रेक्टिकल बना रही है तो आज खासका सर्विस से जुड़ी पॉलसी आज कैबनेट में आ सकती है उसको मंजूरी मिल सकती है जिसको जिवीव किया गया है उसको भी नई पॉलसी बनाई गयी है उसको भी आज कैबनेट के सामने डखा जा सकता है इसको मंजूरी दी जा सकती है और दूसरा जो मेट्फोन पॉइंट है जो बिदान सबार का मांसुन पेसन है उसके मेदने जग हो सारे परफ़ता हुए यहां पर आपके हैं जिसमें खासकर राज्यांदर अनुकारियों को और उनकारियों को और उनकार्चितों को दस दसी चे चिंके सुनिल आप इस बड़ी बैठक पर नजब बना रखियागा हम आपती पास आएंगे अपडेट के लिए शुक्रिया आपका हमरसा जोने उत्राखन का मौनसून सत्रे 5 सितंबर से शुरू होने जा रहा है इसको लेकर विधान सबाद द्यक्ष रित्यु खंडूरी ने आज सुरक्षा बैठक बुलाई सदन ठीक प्रकार से चले और ट्रफिक की वज़े से जनता को कोई तकलीव भी न हो इसका विशेज ध्यान रखने के अधिकारियों को निर्देश दिये गए किस तरह से सुचारू रूप से हम सदन को चला सकें किस तरह से सिस्टम्स प्लेस पर हो चाहे पानी हो बिजली हो अनेक सुवधा हो पासे में कौन अंदर आपाएगा किस तरह के पासों का पास जो है उनका वितरन होगा जी समय से पहुंचना चाहिए और ऑफिसर्स को तो ब पाँच मिनट पहले ही पहुंचना चाहिए बहुत एहम बैठक होती है सुरक्षा की बैठक एहम होती है और इसलिए सभी को बुलाया भी जाता है और मुझे खेद है कि कुछ लोग देर से पहुंचे बिल्कुल जाज की जाएगी उसके बाद उनके बारे में लिखा भी जा का अवतार बता रहे हैं और ओडियो में ये कहते हुए सुनाई दे रहे हैं कि वो जिसे छू लेते हैं वो धन्य हो जाता है उन्होंने ये भी का कि भगवान कृष्ण और गौतम बुद्ध के बाद 11 अवतार भुमें बीजेपी की सोशल मीडिया टीम ने इस ओडियो को पीछे बैक बगल के चलता है वो तोरा मुड़ा आज्मी है अशन कुमार के पीछे बैक बगल के चलना तो आजमीं को किसमत से मिलता है मिस्करपाल को जाता है तो जिसको चू लेता हो ना वी द्धनी हो जाता है पौन है प्रिष्ण का अवतार मैं हूँ बाबरी अपने और आज खटीमा गोलिकान की बरसी भी है खटीमा के शहीद स्थल में शहीदों की याद में कारिकरम का विजन किया गया इस दोरान सियम पुशकर सिंग्धामी ने शहीद राज्य आंदूलनकारियों को शद्धानजली अर्पित की इसके साथ ही केंदरी राज्यमंत्री अभी नहीं भूला चा सकता है जब निहत्य अंदूलनकारियों पर पुलिस ने गोलियां चलाई थी और अलग राज्य की मांग करने वाले अंदूलनकारी शहीद हो गए थे उनकी शहादत की ही देन है कि आज उत्राखन अलग राज्य के रूप में सब के सामने है और विका भी लेन भूले थे ऐस्कार से शान्ति पुर्बात आंदूलनकारियों के उपर किस प्रकार से यहां पर बनीया चलाए गई किस परकार से बर्वता फुर्वत लाटई चार्जिकी आ गया और साथ लोग स्थ हुआज का दिन यह कोई हमारे ले खुशी का दिन नहीं है आज का दिन हमें उन सब का इसमन कराता है कि कितनी कठी निस्थितियों में कठी परिस्थितियों में यह राज्य हमको प्राप्त हुआ है और जो हमारे साथो सहीद है निस्थित रूप से उन्होंने अपना सरवोच बलिदान देकर हमारे गार्जे निर्माण का जो मार्ग है वो मार्ग को हमने प्रसस्त किया और ये कसक हमारे दिल में है हमेशा रहेगी कि हमने अपने अलग राज्य के लिए तुनिस के अथ्याजार को सहा अपने पीच के अपने इस नहीं जिनों को अपने परिवारिक जिनों को हमने खोया है ये कोई साधारन बात नहीं है ये असाधारन बात है अभी आल देखेगा कि राज्य की नियू में हमारे ये शहीद है ये शहीद नहीं होते मसूरी में शहीद नहीं होते ये राज्य और देरी से मिलता दूर तक मिलता कुमाओं में हलदवानी अलमोडा नैशनल हाइवे एक बार फिर से बंद हो गया है कौरप पुल पर पहाड़ी से भारी मलबा आने के चलते ये रास्ता बंद हुआ है जिसके वज़े से हाइवे बाधित हुआ है फिलाल नैशनल हाइवे पर आवजा ही पुरी तरीके से बंद है वहीं हाइवे बंद होने सियात्रियों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है कोड़द्वार में मालन नदी पर बने पुल को टूटे डेड़ महीने से जादा का वक्त बीच चुका है लेकिन अभी तक पुल की मरमत को लेकर कोई भी काम शुरू नहीं हुआ है IIT रुड़की समेत एक्सपर्स इंजिनियर्स की टीम भी मालन पुल का निरिक्षोन कर चुकी है लेकिन अभी भी पुल की मरमत का काम शुरू नहीं हुआ जिससे पुल के लंबे समय तक ठीक नहीं होने के आसार दिखाई पड़ रहे हैं भावर्क शुत्र के लोग डेर महीने से कभी नदी तो कभी कर्ण वश्रम पुल के रास्ते आवा जाही करने को मजबूर है लेकिन यहां पर पुल के निर्माल को लिकर या फिर पुल को दुरूस्ट करने को लिकर कोई भी कारवाई आगे बढ़ती भी नहीं दिखाई पड़ लिए नदी का जो पूल है उसी को हम इस्टेंथिनिंग करेंगे यह उपन फॉंडेशन है उसमें जो है कंसल्टेंट से आग बिजिट भी कर लिये थे मालन पूल पर करीब लगवक दस करोड के आसपास आएगा उसको इस्टेंथिनिंग करने में कि ताकि फ्यूचर में इस तरह क प्राब्रम नहो सके उदर बारिश के वज़े से केधार्ना thôi क arqu कई जगोंपर बाधित है खस्ता हाल में है वहीं जलद ही केधार्नाफ Highway का ट्रीट्मेंट भी किया जाएगा, सौ करोण के लागत से केधानाफ हाइवे का ट्रीट्मेंट हो ना है, कुंड से स्टोन प्रयाक क बीच हाइवे को ठीक किया जाएगा हाइवे पर कई जगों पर डेंजर जून बनने से याथियों को भारी दिक्कतों कर सामना करना पड़ रहा है कई बार घंटों जाम लगा रहता है ऐसे में हाइवे का ट्रीटमेंट होने से याथियों को सुविधा मिले पाड़ों में बारिश से फिलहाल राहत मिल रही है लेकिन इस बार मौनसून की बारिश में जोशिमट नगरक्षित्र में काफे नुकसान भी हुआ है बारिश से सबसे ज़्यादा नुकसान सर्कों को पहुँचा है बज़िनाथ नैशनल हाईवे जो नरसिंग मंदिर से गुजरता है वो पिछले 40 दिनों से जगा जगा भूसकलन की जद में आ गया है इस सड़क से बदिनाध धाम और हेमकुन जाने वाले यात्रियों की गाडियों की आबाजही होती है वहीं रूट खराब होने के चलते मुख्य बाजारों में जाम लग रहा है और लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है पौडी जिले में भी साल बरसात के वज़े से कई पुल धराशाई हो गए जबकि कई पुल जरजर हालत में है लोक निर्वार विभाग ने जिले में 19 पुलों को असुरक्षित बताया है वहीं मौसम साफ रहते अब कुछ तूटे हुए पुलों को दोबारा से बनाने में लोक निर्मार विभाग जुड़ गया है जबकि कुछ पुल पर मरमत के काम को पूरा करने के लिए विभाग में शासन से बज़टी मांग की है और पुलों का प्रस्ताव शासन को भीज दिया गया है लोक निर्मार विभाग का एकना है कि नवंबर तक कूटे पुल और असुरक्षित पुल की मरमत का काम पूरा करने जाएगा रशिकेश के आसपास के लाकु में लगातार हाथी का आतंक बढ़ता जा रहा है इताज़ा मामला डोईवाला के माजरी ग्रांट शेरगढ़ का है जहां पर हाथी रात को अपने बच्चों के साथ घूमता हुआ नजर आया वह स्थानी लोगों ने वन्मिभाग को लापरवाही का आरोप जिम्मेदार बताया है लोगों के कहना है कि हाथियों के आतंक को रोकने के लिए वन्मिभाग को कोई ठोस फदम उठाना चाहिए लेकिन फिलाल ये प्रयास वन्मिभाग के तरफ से नहीं हो रहा है अलमुडा के लोवर मॉल रोड और कर्बला से सिकुडा बैंड तक धारा नौला में अतिक्रमन हटना चाहिए और इसकी मांग भी लगातार हो रही है लंबे समय से जिसके लिए नैशनल हाईवे और लोग में वाड़ भाग के अतिक्रमन कारियों को नोटेस जारी करने के बाद भी सामने आई है और दो हफते में खुद ही अतिक्रमन हटाने के लिए कहा गया है अतिक्रमन की जद में सैक्रों दुकाने और आवासे भावन भी आ रहे हैं विभाग ने दुकान और मकानों पर निशान भी लगा दिये हैं अब लोग आंदोलन की तैयारी में जुटे हुए हैं व्यापारी और इस्थानी लोग धरने की तैयारी कर रहे हैं प्रशमें लियों कि पानी पर हाउस का यूजियों की तबी दिया जाए न Dent लेकिन पीछ टेटि है हमें बंधने किका Hagg sheets कौंडटा नहीं चमुली की कणप्रयाग तैसील में कणप्रयाग नौटी पैठाडी कुषित्र के ग्रामिडों ने जमकर हंगामा किया हाईवे की किनारे अत्क्रमट के खिलाप हो रही कारवाई से गाउं के लोग नाराज लोगों के कहना है कि सड़की किनारे जो मकान और दुकाने बनाई गई है लोक निरमार विभाग उसे हटा रहा है जबकि वो घैर कानूनी नहीं है ग्रामिडों ने तैसिल मुख्याले में पहुँचकर जमकर नारे बाजी की और विभागी कारवाई को फोरण बंदू करने के बाद अपनी पैतरिक जमीन पे हमने जीवन मर की जो भी कुणजी थी उसको लगा कि अपने परवार सहीत अपना ब्यावशाए अपना रोजगार उसी से हमारा चलता है और आज अधिकरमन के नाम से यदि उसको उजाड़ा जाएगा तो हम तो रोड पे आजाएंगे बदरिना धाम में 59 दिनों से विस्थापन नीति के विरोध में हक, हुकूक, धारियों और तीर्थ पुरोईतों का धरना जारी है तीर्थ पुरोईतों का कहना है कि मास्टर प्लान कारी के तहट जो विस्थापन नीत प्रुभावितों के लिए बनाई गई है उससे वो संतुष नहीं है वहीं प्रदर्शन कारी ने मांग पूरी नहीं होने पर उग्र आंदोलन की चेतावनी भी दिये तीरी के भरपूरिया इलाके में गुलदार के आतंग से लोग दहशत में हैं 26 अगस्त को आंगर में खेल रहे बच्चे को गुलदार ने अपना निवाला बना लिया था जिसके बाद गुलदार को मानने के लिए टीम ख्षेत्र में तैनात कर दी गई है लेकिन ट्रैप कैमरा में गुलदार के लोकेशन नहीं मिलने के चलते टीम अभी भी गश्त कर रही है और गुलदार के आतंग से लोग पहशत में है एक बार यहां बाग डह बजी आये दिन में आपे यह मकान में डह बजी दिन में आये बाग लोगों ने देखा जंगलात वाले रात को आते नो दस बजे सवरन बजाते भी चले जाते गश्त पे हैं पेट्रोलिंग पे हैं लोगों को भी ग्रूप किया जा रहा है और साथी साथ यह अनुरूद करना चाहूंगे लोगों से कि अगर एट प्रेसेंट हम लोग वैसे ट्रैप से पता चलेगा कि आम लेपर्ट की प्रेसेंट कितनी हैं उत्राखन में लगता देंगू की केस बढ़ रहे हैं उत्राखन के पांच जिलों में देंगू की मार जादा है राजधानी देहरादून ही डेंगू के करीब 500 मामले यहां पर सामने आ चुके हैं वहीं प्रदेश में 724 डेंगू की मामले दर्च के गए हैं जिसको देखते विए राजधानी देहरादून में कंट्रोल रूम इस्थापित किया गया है और टोल फी नमबर भी जारी कर दिया गया है जिससे डेंगू मरीज, ब्लड, प्लेटलिट्स और बेट की जानकरी ले सकते हैं डेंगू के जो बढ़ते हुए मामले थे उसको देखते हुए एक स्पार्ट सिटी में कंट्रोल रूम की स्थापना की है इसमें सभी विवागों की प्रतिनिती बैठ रहे हैं और जहां से भी हमें ये रिपोर्ट प्राप्त होती है कि हापर आरजन्ट ब्लेट की आपशकता होती है हम बहाँ पर ब्लड बैंक को हापस में कॉर्डिनेट करके और जो भी डोनर्स हैं उनसे बात करके ब्लड उप्लब्द करा रहे हैं बागेश्वर उप्चुनाव अंतिम दोर में पहुँच रहा है उप्चुनाव में जीत दर्ज करने के लिए बीजेपी और कॉंग्रेस एडी चोटी का जूर भी लगा रहे हैं असल में लोगसभा चुनाव से ठीक पहले हो रहे बागेश्वर उप्चुनाव को लिटमस टेस्ट की तोर पर देखा जा रहा है बीते विधान सभा चुनाव में अलमोडा लोगसभा से कॉंग्रेस ने सबसे अधिक सीटे जीती थी ये लोगसभा पहार की इकलोती ऐसी लोगसभा थी जहां कॉंग्रेस के 14 में से 5 विधायक चुने गए थी ऐसे में इसी लोगसभा क्शेत्र में हो रहे बागेश्वर उप्चुनाव को लेकर बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों ने पूरा जोर लगा दिया है बीजेपी की पूरी कोशिश है कि उप्चुनाव कमल के नाम कर जीत के सिलसिले को यूही लोगसभा चुनाव तक बरकरार रखा जाए विधान सभा की गणित को देखा जाए तो बागेश्वर उप्चुनाव के नतीजों से ना तो सरकार की जेहत पर कोई फर्क पढ़ना है नहीं दिपक्ष को बहुत कुछ हासिल होना है फिर उप्चुनाव के नतीजों का अलमोडा लोगसबा सीट पर सीधा सर पढ़ना तैमाना जा रहा है कॉंग्रेस अगर बागेशोर उप्चुनाव को अपने नाम करती है तो लोगसबा चुनाव के लिए उसकी राह कुछ आसान तो होगी ही साथ ही पार्टी वरकर भी जोशु से लब्रीज हो सकेगा बागेशोर का उप्चुनाव हो चाहे लोगसबा का चुनाव हो लोगसबा का चुनाव हो कॉंग्रेस पूरी तरतपता के साथ और पूरी मजबुति के साथ इस चुनाव को लेगी और जैसा मैंने कहा है देश बदलाव चाहता है परिवर्तन चाहता है उत्राखन में 2014 के बाद कॉंग्रेस लगातार बीजेपी से मात खाती आई है दो लोग सबाचुनाव के साथ ही विधान सबाचुनाव में भी उसे बूरी तरह हार का मुझ देखना पड़ा ऐसे मैं कॉंग्रेस किसी वितरा जीत का स्वाद चतना चाहती है लेकिन बीजेपी के मजबूत किलेबंदी कॉंग्रेस की राह का सबसे बड़ा रोड़ा है निव्ज 18 के लिए किशन जोशी के साथ विजे वर्धन उप्रेती की निपो इदर सैनिक अल्याण और क्रिश्य मंतरी गड़ेश जोशी कुमाओ के दोरे पर हैं गड़ेश जोशी ने बागेशवर उप्चुना में बीजेपी की एक करफा जीत का दावा भी किया गड़ेश जोशी ने दावा किया कि बागेशवर में 6000 सेधिक पूर्वसैनिक बीजेपी के साथ है मोधी सरकार ने पूर्वसैनिकों को अभी सुविधाएं दी हैं और सभी सुविधाय जो सरकार की तरफ से दी गई हैं उनका फाइदा उसका लाब भी उनको मिल पा रहा है दामी सरकार लगातार प्रदेश में जनहित के एक काम कर रही है लिहाज़ा उप्चुना में बीजेपी की बंपर जीत तै में दावा के साथ के असक्त प्लाओं जफ्रकार सेनिकों का भरजनता पाल्टी के ब्रती लगाओ है और चाहे हमारी दिल्ली की सरकार हो और ओर उपी लागू किया तो देश के बधान मंत्री नरीनर मोदी जी नहीं किया और हमारे मकंती जी बुस्कुन सिंग धामी जी ने जितने अभी हमारे गरिन्टी अबाडीज है इनकी पुरुसकार रासी को कईयों ना बढ़ा दिया है सोशल मीडिया पर लाइक और कमेंट पाने के लिए आपति जनक पोस्ट करने वालों को हरिदवार पुलिस ने सखत चितावनी दी है पिशले दिनों हरिद्वार में सोशल मीडिया पर सामपरदाईक और आपत्य जनक पोस्ट के जाने के अलावा किसी की निजता भंग करने जैसी कई पोस्ट करने का मामला सामने आया था जिस पर पुलिस की ओर से थानों में मुकदमा दर्ज करते भी कारवाई भी की गई है स्सपी अजय सिंग ने स्थाख्त हिदायत देते वे काय कि लोगों को सामपरदाईक भावनाय आहत करने वाली और आपत्य जनक पोस्ट करने से बचना चाहिए हाल फिलाल ले div कि कटीमा गोल कांड की आज बर्सी है नै निताल में भी अंदोलंकारीं ने शहीदों को शध्धानजलिय हर्पित की और शहीदों को याद किया इस दोरान कारेक्टर में मौजूद अंदोलनकारी ने कहा कि आज तक लोगों को सजा नहीं मिल पाई है उनके जो कातिल रहे हैं, उनको आज तक हम लोग कटगरे के पीछे नहीं ला पाए, उनको दंडित नहीं कर पाए हैं, ये साथ उतरकाशी में भेड़ बक्रियों का पर्व अठुड मेला बहुती धूमधाम के साथ मनाये गया, जिसमें प्रकृति के खुबसूरत नजारों के बीच आस्था के विरंग देखने को मिले। में लोग भी मौजूद थे, इस मौके पर खुद सूबे की करिशिमंत्री भी ग्रामिडों के साथ मौजूद रहे, उन्होंने इस मेले को राज मेला घोशित करने की घोशना की। बुग्यालों में छे माह रहने के बाद ग्रामिडों की भेड़ बक्रियां गाउं पहुंचती हैं। मानिता है कि जो शद्धालू भेड़ बक्रियों के साथ मंदेर परिसर में परिक्मा करने के अलावा समेशर देवता के दर्शन करते हैं, उनकी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। आठोड मेला पूरे आठ साल बाद आयोजीत हुआ, जिसमें लोक संस्कित की अनोखी छटा भी देखने को मिली। और इस दोरान ग्रामिड भी भाक्तिमे माहौल में जम कर जूमते नजर आए। बेडों की जातर देखी है, कि देवता के पीचे पीचे वो सत्य है, वो आज भी देवताओं की शक्ती है, देवुभूमी की शक्ती है, जो बनी हुई है और सब को बहुत सुल्दर आनन्द आया और ऐसा ही सब भाई चारा प्रेम बना रहे है। उत्राखन में इस तरह की कारिक्रमों से लोगों का लगाव लोग संस्कृति और प्रक्रिति की प्रति दिखाई पड़ता है, और सरकार को भी इस तरह की कारिक्रमों को प्रोथसाहन देने की जरूरत है। यूजेटीन के लिए उत्रकाशि से बलवीर परमार्त रिपूर्ट।